एक बात सब को समझनी चाहिए जो पहले सत्ता में थे उनको भी जो आज सत्ता में उनको भी जो आगे आने की इख्षा रखते वो तो अवरी जादा समझे शब्रिम जी इस दैश में 86 फिशदी 46% किसान ऐसा है आलोक मेरी बात की गबाही देंगे ऐसा है जिसके पास दो एकड या दो एकड से कम की जोत है ठीक बहुत छोटी जोत होती है इसका मतलब कांट्रेक्ट फार्मिंग का सी नहीं कर सकता ये दो एकड में दो एकड में क्या कांट्रेक्ट कर लेगा उतना तो पाइदा नहीं हो रहा जितने बच्चे खाले बोरे भर के एक अद बोरा कुछ निकला भी मूंगूला तो बेची आया उतसे बच्चों कपड़े आ गए घरम सर्दी में खतम केती खतम केती समझगी ना 86 फिशदी कितना तब क्या 14 फिशदी के लिए हाय तो बा मचाए हैं सब लोग मेरी चिंता है 86 फिशदी की एका इलाज पहले करो जैसे कॉरोना में हमने प्राइटी सेक्टर माटा ना राजनेतिक व्यक्तियों के चर्णों में यतर्क रख रहा हूं कॉरोना में हमने प्राइटी सेक्टर बाता ना गंभीर बीमार, बुज़ूर्ग, हेल्थ वर्कर और सिक्यूर्टी फोर्से उसके बाद हट्टे कट्टों को मिलेगी इस 86 पीस दी का तो सोचो कैसे कैसे तर्क बना दिये माल लीजिए कोई 5000 रुपया महिना कमाता है और नोईडा, लखनव, गाजयाबाद में रहत सकते हो और पिजा हट में भी खा सकते हो, वो कहेगा चाचा मेरे रोटी का तो पैसा नहीं पिजा कहां से काऊंगा, इस छूट को मैं अवेल कैसे करूँ, अब बताओ, ननकू को या रज्याक को, हचिएगा ने मेरी बात पर दिमाग में आगे इसले कह रहा हूँ, रज्या बाला और आपको मैंने इस्पा का तुमको बाउचर दिया था, बहां जाके नाखून रगलबाते तो चमक नहीं आ जाती, फूट मसाज और क्या क्या कराते, समस्या रोपेट की है, हम कहरें जी फेशिल कराओ, फेशिल से काम चलेगा, 86 फीशिदी का क्या होगा, और यह को ब्यावारिक समस्या, मैं राजनितिक किसी पारिटी के पक्षे बेपक्ष में कभी नहीं होता, मैं ब्यवस्थाक पर सवाल करता हूँ, 86 फीशिदी जो दो एकड़ या दो एकड़ से कमका कास्तकार है भारत का, वो इतना उपजाता ही नहीं, जो ही जी, शवनम जी, भाई, रोहित, इतना उपजाता ही नहीं, कि वो अपने जिले की सीमा भी लांगे, अगर जिले की भी सीमा लांगी, तो सारा फसल मिट्टी हो गई, बहाद एक ट्राली गेहूं हुआ उसका पूरा मुश्किल से, बरेली बाला अगर बरेली में नहीं बेचा और उसने सोचा बदाइूं में बेचियाओं, तो उतना किराया लग गया कि गेहूं जीरो हो गया, क्या, इसलिए इस बात का यहां क्या मतलब बताव भाईया, मुझको उस वैद्द की विद्या पे तरस आता है, गोपालदास नीरस लिखे थे कभी, मुझको उस वैद्द की विद्या पे को एम बटूर में बेच से आओ गोविंग फूल में कुछ बचेगा आठ हजार रुपिया का गोविंग फूल पैदा हुआ पूरा माल लिजिए हैं सोला हजार आने जाने में लगे भरबाद होगे आठ जार जीव सदे उस छूट का फाइदा नहीं भारत में इस छूट का फाइदा लेने वाले चौधा फिसदी किसान है सर फूर्टीन फिसदी ओनली वो अपनी हितों के रक्षा खुद कर सकते हैं उसके लिए अमिताबग नि दिन्द्याल जी कहा करते थे अंति व्यक्ति के प्रति हैं आप लोग तो मात्र शक्ती हैं दोनों लोग मेरी दोस्त जोहीज सिंग जी और शबनंगी जो बच्चा छोटा एक बच्चा छोटा है एक बड़ा है मां का ज्यादा फोकस छोटे पर इसलिए रहता है कि वो अपन अपनी देखरें खुद नहीं कर सकता ना इसलिए मां का फोकस है यह 86 फीसिदी किसान मेरी भारत माता के वो शिशु है जो अपनी देखरें खुद नहीं कर सकते कभी सोच कर देखेगा इत्मिनान से जब मस्तिष्क शांत हो दो एकड़ की जोत में क्या हो सकता है कौन सा फर्मूला लगाएं कि इनको श्रीयंत की सिद्धी हो जाएं और कुवेर का खजाना आ जाएं कोई कानून मना दो दो एकड़ में क्या होगा चार बोरा भी अच्छे में बिकिजाई समझ दो इनके लिए दिवाली है आलोग बाबु गलत तो नहीं जाला दो एकड़ में चार हजार बोरों नहीं पैदा होगा और दो एकड़ में श्रीट जर्लेंड के फूल लगा लेंगे क्या लांगे परिसवा कुन देगा लोग तो ऐसा ऐसा ज्यान दे जाते बिजिनोर के आदमी को कहें कि तुम स्वीट्जर लेंड से विदेशी फूल क्यों नहीं मंग बाते उनकी खेटी क्यों नहीं करते लागत पता है उनकी लागत पता है अरे घर बिग्या मकान बिग्या अम्मा के मोतिया बिंद का आप्रशन ने करा पारा आदमी बिटिया के हाथ ने पीले करा पारा बोले उस स्वीट्जर लेंड के फूल बनाओ इसमें उगाओ गोवी क्यों उगाते हो यह वैसा ही तरुक है जैसा इस देश में कभी किसी ने कहा था किसानों की समश्यां पर कि अगर चीनी के दाम कम है और समश्य आहे रेट नहीं मिलता तो चीनी क्यों उगाते हो अब दिखानों के साथ किसान का कितना भला होगा ऑग रिजान खुदि समस्क्रण मैं बहुत हिर्दे से निवेदन करूंगा सत्ता पक्ष से किसान को समाधान दीजिए ये देश का बाप है हम सब का पिता है जो लोग यी अभदरता करते हैं कि किसान खेती नहीं करेगा तो भी खेती हो जाएगी ये वही बात है अपने बाप से कहें कि तुमने हमको नहीं पाला होता तो भी हम पल जाते कितनी अभधरता पून बात है हम अपनी मा से कहें कि तुम हमें पैदा नहीं करते तो भी हम पैदा हो जाते कोई बात हुई कहने की इस शर्मनाग बात है कोई अपनी मा से ऐसे कह सकता है कोई अपने बाप से ऐसे कह सकता है वेद ने कहा कि पिता कोन है जो पोशन करे मा कोन है जो पालन करे किसान पोशन भी करता है पालन भी करता है वो मा भी है पिता भी है